रोयल गुजरात नियूज में आपका स्वागत है जिसमें मुख्य अतीथी के रूप में रामोल की सीनियर पुलिस एंस्पेक्टर एव दवे सामेल हुए विजेता विध्यार्ती को पुरुसकार वितरान करके उनको सन्मानित किया गया देखे इस खास रिपोर्ट में यहीं कहना चाहेंगे कि हर साल यह होता है और हमें हम स्पोर्ट में पाटिसिपेट करते और इनका हमें प्राइज दिया जाता है और हमारे सर और हमारे टीचर सब हमको कमनाए देते हैं दान्स होते हैं प्राइज डिष्टी रिपूट करते हैं और सब हसी मजाग्स एंटरेटैनमेंट सब होता है साइंस फेयर होता है फन फेयर होता है और स्पोर्ट से होते हैं पूरा वन वी यहीं चलता है सारे स्पोर्ट डेज मनाया गया, आनन्द मेला मनाया गया, फिर भी साइन्स फेर मनाया गया था और आज एन्यूल फंक्सेन है, इस तरह से विध्यारती की हर तरह के प्रतिभा को पहचारने के लिए स्कूल ना जो ये अरेंज किया है, वो काबिले तारिफ है और इसे सराया से मोमेंटो लिया है, हमारे लिए बहुत खुसी की बात है, हम उनसे इंस्पायर होते हैं, कि उन्होंने अपनी जीवन की कटनाईयों से किस तरह से उभर कर इस प्रकार की सफलता प्रप किये, और उनसे हमें मिल रहा है मोमेंटो, ये हमारे लिए बहुत फोबाग्य की बात इस स्पोस डे में हमने बच्चों के बीच में क्रिकेट के मेच करवाए, खोखो के कंपिटीशन करवाए, कबड़ी करवाए, बोज और गल्स में, हमें हमारा सबसे पहले स्पोस डे में सभी खेल के हमने गेम करवाए, इसके बाद विज्ञान मिला साइंस फेर का हमने आयो फेर का योजन किया था फन फेर में बच्चों ने इस्टॉल लगाय थे लगबग 35 जैसे इस्टॉल बच्चों ने लगाय थे जिसमें उन्होंने पकोडी का सूप का और इस तरह से विविन वानगी बना कर और यहां पर सेल आउट किया था और आज के दिन हमारा एन्वल फंक्शन है इसमें बच्चों ने सांस्कृतिक प्रोग्राम में भाग लिया और आज ही के दिन हमने प्राइज डिस्टिबुशन किया हर बच्चे पढ़ने में हुस्यार नहीं होते हैं अलग अलग प्रतिभाय होती है तो कुछ आकस्मी कारणों से जैसे जानते हैं गुम्तिपूर का जो अभी चल रहा है इसकी वजह से नहीं आ पाए और पी आई साहर दवे साहर थे तो उन्होंने हमें सुझाओ दिया कि इस तरह एक्टिविटी करते रहे हैं इसकोल के बच्चों के लिए हमेशा हो ततपर रहत होती अच्छी मेहनत करके बच्चों के साथ एक इवेंट का आयोजन किया है जिसमें साइन्स फेर, स्पोर्ट्स डे, फन फेर और उसके अलावा अलग अलग अक्टिविटीज के उन्होंने आयोजन किया है बच्चों को शिक्षा के उपरांत उनका सरवांगी विकास हो उस लिए बच्चों में एक नया एक आयाम पैदा करती है जिससे आगे के भविश्य में भारत को अच्छे खोज करता और अच्छे एक खिलाडी को भी मिलते है तो मुझे मेरा एक कहना है कि हर स्कूल को ऐसे आयोजन करने चाहिए और हर बच्चे में से सभी को टेलेंट निकाल के देश के लिए योगद्यान के लिए उसको आगे बढ़ना चाहिए क्योंकि मैं जानता हूं कि हर बच्चा कुछ न कुछ टेलेंट के साथ पढ़ता होता है तो उस टेलेंट को पैचान के उन बच्चों को प्रोचसाइद करते हुए उनको आगे बढ़ने का मौका मिलना और मैं ये शुबेच्या दिना चाहता हूं कुछ पंजली स्कुल को कि वो उन्होंने बहुत अच्छा होजन किया है और अगले साल और हर साल वो ऐसा होजन करता रहें जिससे बच्चों को उत्सा और प्रोचसान भी मिलता रहेगा